आज हम बात करने वाली है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसको याद रखना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है इसका नाम है क्रेणियल नर्व जो है उनको याद रखना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि उसमें सीथे सवाल पूछे जाते हैं और उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट है उन सब के बारे में अपन बात करेंगे तो फर्स्ट आप आल वी नो कि यूमन्स के अंदर केतने पेयर है त्वल्प एर्श ठीक है तो इसमें सी फ्रेव पियर में कौन कौन से है तो फास्ट निर्वान सेकेंड थर्ड फूर्थ फिफ्ट शेक्स्थ सेवन्थ इस एट पने तैंड और ट्वल्प एर्ट फिफ्ट अब इनके नाम क्या-क्या है वह जी तो यह जो बारा क्रेनियल नर्व है इन बारा के पहले चीज़त वह उ मको नाम याद रखना जरूरी है तो फर्स्ट प्रेनियल नर्व है यदि इस olfactory cranial nerves okay first one is olfactory next optic nerve then third one is oculomotor nerve then then comes prochlear nerve next trigeminal nerve trigeminal nerve is also called dentist nerve क्या बोला जाता है इसको dentist nerve भी बोला जाता है इसी तरीके से drochlear के लिए word यूज़ किया जाता है pathetic sixth one is abdacens next is facial nerve next auditory auditory इसके बाद में है auditory के बाद में है glossopharyngeal next vagus nerve vagus nerve के बारे में है important बात it is the longest nerve लॉंग यस को और और बोला जाता है नियुमो गेस्ट्रिक बोला एक लाँ नेक्स्ट रपन बात करते हैं विगस के बार में इस्पाइनल असेसरी नस असेसरी स्पाइनल भी बोला जाता है ने लास्ट वण इस हाइपो ग्लॉसर तो इन नर्व's के बारे में हमको कुछ बाते जो ध्यान में रखनी है परिली चीज तो इसमें से कौन sensory type की neutron है और कौन motor type की neuron है वो बात ध्यान रखनी है तो उसके लिए simple सा एक sentence बनाया गया है जो कि आपने और बी व्य वीडियो में देखा होगा कि simple It is some says money matter but my brother but my big brother says big book matter more simple sentence sentence बनाय हुआ है कि इनको याद रखना है कि कौन सी sensory neuron है और कौन सी motor neuron है कौन सी mix tribe की है ठीक है तो एक sentence जो आपको और भी वीडियो में दिखा होगा आपने कि एक sentence है जिसको बुलते है अपन some says money matter but my brother says big book matter more तो यह बहुत आसा तरीका है यहाँ पर S क्या रिप्रेजेंट कर रहा है S रिप्रेजेंट कर रहा है sensory M रिप्रेजेंट कर रहा है मोटर निउरॉन को and B रिप्रेजेंट करता है बोथ निउरॉन्स क्या तो यह हमारे पास आ गई सिंपल की पहली दूसरी दूसरी कोई भी कोशन हो कि वही इसमें से कौन सी निउरॉन किस टाइप की है तो उसको याद रखने के लिए तो यह स्टेटमेंट हो गया रिप्रेजेंट कर देता हूँ यह हमने सब ने पढ़ा है तो यह तो सिंपल है अब इनके नाम याद रखने हमको निउरॉन्स के लिए तो उसके लिए हमको जैसे ओल्फेक्ट्री फिर ओक्टेक ओकिलो मोटर अब इनको पहली चीज तो अपने को इनके नाम तो अट लीस्ट पता होने चाहिए कि भई अगली नियरॉन का या उस पर्टिकुलर नियरॉन का क्या नाम होगा तो पता है लेकिन उनको एक और में याद रखना है तो उसके लिए एक सेंटेंस बनाया हुआ है सिंपल सा तो देखिए गा इसमें सबसे पहला एक वर्ड लेक रहा हूं में ओली आपकी आँखे याद रखना है बॉइली आपकी आँखे ठीक है आगे आपको याद रखना है तोर तरीके अब्दुल फैजल फैजल खान वसेपुरवला ठीक है तो तोर तरीके अब्दुल फैजल ओड़ी गाड़ी वगेरा क्या याद रखोगे ओड़ी गाड़ी वगेरा स्पीड अच्छी है यहाँ पर बस ध्यान रखना है कि यहाँ पर मैं दो सब्द एक के अंदर ही डाल रहा हूं ठीक है स्पाइनल एसेसरी नर्व है इसलिए इसको यह से लिखा है स्पीड अच्छी है अब आसान हो जाएगा ओड़ी ओड़ी से याद रखना अलफेक्ट्री आपकी से याद रहेगा हमको ऑक्टेक आखे से याद रहेगा ओकिलो मोटर तोर से रहेगा ट्रोकलियर तरीके से ट् स्पाइनल एसेसरी और है एच सेंट से आइको ग्लोस रहे तो सिंपल ओड़ी आपकी आँखे तोर तरीके अबद्लसयर ऑड़ी गाड़ी ओड़ी ओड़ी ऑगेरा स्पीड अच्छी है थेखाँ तो नाम अपने को आसान ही से याद होगे अब नाम याद होगे तो इसके क इसके लिए वीजन के लिए ओकिलो मोटर और ट्रोकलियार याद रखना ये दोनों आईबॉल के मुवमेंट के लिए इंफेक्ट अब्देसंस जो है ये भी फोर दो मुवमेंट आफ आईबॉल ट्राइजमिनल को क्या बोल रहे हैं अपन डेंटिस्ट नर्व क्योंकि डेंटिस्ट है इसको डी संसिटाइज करता है किसी भी टूथ को पेक्ट करने से पहले उसको वाह से हटाने से पहले ठीक है फेशल नर्व इस रिलेटेड तो फेशल मुवमेंट एस वेल एस पोर सलाइवा सिक्रीशन अपनने पड़ा है अपनने पड़ा है अपनने पड़ा है तो हेरिंग से रिलेटेड ये बात होती ग्लोसो फेरेंजेल is again for the movement of tongue as well as saliva सिक्रीशन and taste वेगस निरोन is most important निरोन because it is longest निरोन ये बोडी की जो important internal organ है visceral organ वहाँ पे enter करती है वेगस निरोन कहां का जाती है heart में जाती है, lungs में जाती है larynx में जारी है pneumogastric बोल रहे है gastro मतलब stomach और intestine में भी जारी है और lungs अपनने बात करी लिए spinal accessory neuron जो है spinal accessory neuron is related to pharynx and larynx muscles and again hypoglossal is related to hypoglossal glossal word आया है यहां पे भी glossopharyngeal जाता आया था वो tongue or taste से related था यह भी tongue movement से related है यार तो यह इनके काम भी आसान हुआ जाती है अब इनसे related कुछ और चोटे-चोटे से trick से जैसे अपने को एक तो अपने को याद रखना ही रखना है कि जो दसवा neuron है vegas that is longest neuron यह आप रखेंगे लॉंगेस्ट नियूरॉन पिर अपने को एक मैथमेटिकली में बता रहा हूं ध्यान रखना एक याद रखना 456 तीनों को याद रख लेना 456 लगाता है सिरीज में याद हो जाएगा यह 456 क्या है इसके आगे एक वर्ड बता रहा हूं TLS इसको याद रखना तुम लोग 100 क्या याद रखोगे तुम लोग 100 तो T stands for thinest L stands for largest and S stands for smallest तो इन 12 में से अगर कोशिन आए कि thinest कौन सा है largest कौन सा है और smallest कौन सा है तो thinest fourth neuron है that is troplier nerve उसी तरीके से largest है वो fifth neuron that is trigeminal smallest है वो कौन सा है abdiscence clear तो याद हो जाएगा thinest largest और smallest आसने से अपने को याद हो जाएगी clear directly अगर अपने को याद रखना है कि कौन कौन सी है तो पहली चीज तो याद रखना है TLS क्या याद रखोगे TLS तुम लोग 100 क्या याद रखोगे तुम लोग 100 या तुम लोग 100 तुम लोग 100 तो TLS अब अगर सीधा ही option में अपने को टेबल वगेरा नहीं बनानी पड़े option में की thinest कौन सी है तो उसके लिए भी एक क्या बलते है ट्रिक है याद रखना Trophy Try ABD ABD विलियर्स वेल नोन क्रिकेटर है दुनिया का लेकिन IPL नहीं मिला उसको RCB की मनुसियत ठीक है तो ट्रॉफी के लिए Try करो ABD असन है तो thinest is ट्रॉप्लियर्स लार्ज़स्ट इस Triseminal and smallest is एक चीज और याद रखना एक और है कि इन में से ANS Autonomous Navas System का पार्ट कौन-कौन बनेगा ठीक है तो उसके लिए याद रखना 3 10 7 9 Part of Autonomous Navas System ANS ठीक है इसके लिए भी अपन सीधा सा ट्रिक बना सकते है तीनो दोस्त साथ नहीं क्या आप लिखेंगे तीनो दोस्त साथ नहीं ठीक है तो यह कुछ ट्रिक्स है जिसके तुरू अपन cranial nerve को बहुत आसानी से याद रख सकते है I hope it is clear now